नमस्कार दोस्वों आपशिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों कलशी आपशिवी के जिवनकाल की पांच बड़ी बातें शच होने वाली है जी हैं दोस्वों और दोस्वों जब आप इनके बारे में जानेंगे तो दोसों, हम दावी के शाद कहती हैं कि खुशी के आशु, आप रोख नहीं पाएंगे जिय हैं दोसों, कलशी आप शुभी के जिन्दगी का एक बहुती बड़ा और महत्मुझ शमे शुरू होने वाले हैं जिया दोसों, कलशी आप शिभी के जिवन काल की वो बड़ी पाँच बातें सच होने वाली है, जिनें जानकर आप खुशियों में जुम उठेंगे जिया दोसों, ये पाँच बड़ी बातें वो है, जो कि दोसों पिछले शमेशे आप इनका इंतजार कर रहे थी जिया दोसों ये पांच बातें आप शिबी के जिवनकाल की दिशा और दोसा को ही बदल कर रख देंगी जिया दोसों आप शिबी को बता दें कि कलशी आप शिबी के जिवनकाल की वो पांच बातें सच होने वाली है जिनसे दोस्वों आप शिवी का आने वाला भईश और दोस्वों आने वाला शमय बिल्कुल ही खुश्यों में रंग जाएगा दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि आपके जुनकाल में शाक्षात, धन की दिविव माता लक्षमी और भगवान भोलिनात आप शिवी के घर आने वाले हैं जिहां दोस्वों आप शिवी को बता दें कि आने वाले चार दिनों का शमय दोस्तों आप शिबी के जिन्दगी के शबसे महत्पुन शमे होने वाले हैं जै दोस्तों आज के इस सकारशकरब में हम आप शिबी के जुनकाल की वो बड़े भाश्वानी करने वाले हैं जिन्हें जानकर दोस्तों आप शिबी के खुशियों का कोई ठिकाना नहीं देगा लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि आज के वीडियो में हम आपको कुछ महत्पुन सचाईबी आप शिबी को बताने वाले हैं कुछ इसे सचाईशी आप शिबी को रूबरू करव जोब आप यह बात Wanna जरूर ही कहेंगे कि का आश आप बात हमें पहले बता दी होती हमारा जिंदगी ही वदल जाते जीहाँ दोस्तों इसलिए आज की बिढ़ीओ को आप भूअ कर मिशमत कीजीएगा कि चुने वाले चार शीप को बिता दे कि्याने बाले चार दिनों के लिए रहने वाली है ज्यार दोसुं हम आप श्वी को उटादें कि आपके कुण्डली में शुकर शनी और गुरू के स्थि shaft बहुती भागिव्षाली बनने वाली है ज्यार दोस्वं हम आप श्वी को उड़ें कि गुरू का शहत आयर श्मी आपके श्ण की स्थान प्रश्बी विवयक्ति आए धियान में, ज्यान दोसुँ अगले चार दिनों तक जो भी व्यकति इस वीडियो में जो हम बात बताने वाले उन बातों को ध्यान में रखेगा दोस्तों उन शबी का ध्यान जीवन बिलकुल ही शबल हो जाएगा और दोस्तों इस धर्ती में कोई भी इशा इंसान नहीं है जो उशे रोक पाएगा जे दोस्तों शबलता पाने शी काम्याबी पाने शी या फिर अपने जुनकाल में तरक्की को पानेशे दोस्तों कोई भी इंशान रोखने शक्ता दोस्तों आने वाले चार दिनों का श्रमे आपके लिए बहुत भागिशाली शमय है मगवान भोलेनात और माताल लक्षमी की असीम अनुकमपा आप शिवी को प्राप्त होने वाली है जे दोस्तों एश्मी श्राक्षात आप शिवी की जिवनकाल में धनकी द्वी मताल लक्षमी और देवों की देव महादेव आप शिव की जिवनकाल में आने वाले हैं जे दोस्तों इस वीडियो में हम आपको शम्पुन ज्यानकारी देने वाले हैं कि अगले चार दिनों का श्यमें आपके लिए आखिर केशे रहने वाले हैं। दोस्तों बहुत ही मैघपुन वीडियो है दोस्तों वीडियो को शुरू करने से बहले शर्फ प्रत्म जो भी भगवान भोले नात और धनकी दिव माताल लक्षमी के सच्चे पिरभकते हैं दोस्तों चैनल पर नए हैं सबसे पहले सच्चे मन से चैनल को शब्क्राइब कर ले ताकि भगवान भुलेनात और माताल लक्षमी के अश्य मशिर्वाद आप शिभी को प्राप्त हो। जियां दोसों शाथी साथ इस वीडियो को अपने प्यारे हाथों शिएक प्यारा शलायकर जरूर किजेगा और दोसों कमेंट बोक्ष में सच्चे मन शच्चे सर्द भावशी जय मालक्षमी हर हर महादेव जरूर ही लिखिएगा दोसों भगवान भुलेनात और माताल लक्ष शिए रखिष्ची में है और दोस्तोँ आप श्रिभी को बतादें कि यस में गुरू और शनी की बीस्तती बहुत ही परबल है जियां दोसों इश्टु प्रांती हम आप श्रिभी को बतादें कि आपके जुनकाल में जो योग बन रहे हैं दोसों वहान्यों कडरते ययोग वगषिवीखा, दूसों, अगले चार दनों का श्यम में आप शिवीख के जुनकाल में बहुती महत्नों रहने वाले हैं। कड़रों के लाब मिलने वाले हैं इश्य गर्षों के सिद्धी यश्में बन चुकी है जियां दोसों इसलिए दोस्व आप शबी को बता दे कि कौन-कौन शे बातों का आपको ध्यान रखना होगा जितूं दोस्व यह जानना आपके लिए बहुत यदा ज़री है और दोस्व कौन-कौन शे कारे आपके लिए यश्में लाबकार होंगे शबी बातों के बारे में हम आपको विस्तार शे बताने वाले हैं तो दोस्व इन शबी बातों को बिल्कुल ही ध्यान से शुनिएगा जिया दोस्व शबसे पहले दोस्व हम आप शुक्र बता दें कि शुक्र का जूकाल में प्रेशन होने वाली है। आपके राशी के जितने बिचातक हैं दोस्वों बहुती बुद्धिमान होते हैं हिर्देशी बहुती शच्ची होते हैं शमाज में आपका बहुती अच्छा शवबाव है और शे कारण दोस्वों समाज में आपको मान शमान भी प्राप्त होते हैं शबी लोग आपके शम्मान इशली करते हैं कि आपके अच्छे भाव होते हैं। बस दोस्तों आप शिवी को बता दें कि इन्हीं के कारण आप शिवी के जुनकाल में कई बार शिव का भी आशिरवात पर राप्त होते हैं। जें दोस्तों और इन्हीं शबी के कारण आप शि द्यान भी रखना बहुत यदा उश्य होंगे और कुछ कार्य करना आपके लिए बहुत यदा जरूरी भी होंगे तो दोस्तों इस वीडियो को बश आप शुरूश ले करना तक ध्यांशी देखिएगा दोस्तों हम हरी के बात आप आपको ध्यांशी बताने वाले हैं कि कौन- कि एश्यमी शुक्र की स्थिति आप शुबी के कुन्डली में अच्छ होने के वज़े से दोस्तों आप शुबे की जुनकाल में धन की दिवी माता लक्ष्मी की एश्यम अशिरवात प्राप्त होने वाली है अश्यम किरप आप शुबी की जुनकाल में जो भी धन से जुड पेश्ची के वज़ासे तो दोस्तों आप शिवी को बदा दें कि आपके वेशारी काम अगले चार दिनों के अंदर बनने वाली है आपके जुनकाल में जुनकाल में परिशानियां पिछले कईश्में से पेशों को लेकर आ रहा है दोस्तों वेशारी परिशानियां अब खत् लक्षमी आप शबी के जुनकाल में काफी पर्षण होए हैं, काफी आप आप उस जुनकाल में महनत भी किये हैं, उन्हें शबी का महनत काफी फ़ल आप शबी को पराप्त होने वाले हैं। तब तब दोस्तों आपके अच्छे कर्म आप शुवी को बचाते हैं यानि कि आपके अच्छे कर्म ही शनीदेव को प्रशन करते हैं और उन्हीं के वज़र से आपको अपने उनकाल में कई बार लाब के इस्तती भी देखने को मिलती है दोस्तों कई बार आप शुवी के उनक तराल में बहुत ज़िख्य कर्म करते हैं दोस्तों आपने पिछले उनकाल में बहुत जेदा मेहनत की हैं या पोई वह वयदा आप दुख को कि देखा है ? हम आप शुभी को बता दें कि पिछले स्चमशह। आपको या नजिनकाल में ृता मेहनत कर रहे हैं कि दोस्टू आप यह बात् लूग इतने करम शिवह के दिल को भी आप स्ठेश पहुंचाना नहीं चाते हción दोस्तों आप हमेशा याचीज शोचते ही कि जो लोग हमारी शाथ आज बुरा कर रहे हैं उनके शाथ कल बुरा होगा कि आखिर इश्वर कब तक हमें संकर देगा आखिर इश्वर कब तक हमें दुख देगा दोस्तों बहुत शारी विजार आपशिवी के मन में चलती हैं लेकिन दोस्तों हम आपशिवी को बिदा दें कि इश्वर हमेशा आपशिवी के साथ है कभी भी आपके भाग खराब नहीं हुए कभी आपको गरों का शुप फल नहीं मिला है लेकिन दोस्तों कईवार एशे होते हैं जब गरहों के स्तिती बदल जाती है जब बहुत शार एशे गरहों के स्तिती एक्षात हो जाती है जिनके करण कईवार असुप पस्तिती का निर्मान होता है लेकिन दोस्तों आपने जो मेहनत किरते हैं आपने जो भी मेहनत किया है दोसों उन शबी का फल आपको एक ना एक दिन तो मिलना है जे दोसों जो भी आप अपने जुनकाल में मेहनत करते हैं जो भी परिश्रम करते हैं दोसों उनका फल तो आपको मिलना एक ना एक दिन है जे दोसों इशली तो तो कहते हैं कि दोसों लिखते रह जाएंगे जियां दोस्तों शाक्षाद भगवान भूलेनाद का भी यश्य मश्यरबाद आप शिवी के जियुनकाल में यश्मी होने वाले हैं जिन से कोई भी दुश्मन आप शिवी का कुछ बिगाड नहीं पाएगा आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा कि जियां दोस्तों यश्मी देवों के देव महादेव का हाथ आपके शिर पर है और दोस्तों आने वाले चार दिनों में आपको बड़ी खुशकवरी मिल करी रहेगी जियां दोस्तों आप शिवी को बिदा दे कि आने वाले चार दिनों का श्मे करों की इस्तिती बहुत ही प कर रहे हैं दोसों उन्हें शबी की मुनकमनाई यश्मे पूरी होने वाली है क्योंकि शाक्षात देवों के देव महादेव का शॉय आप शिवी के कुंडली में पढ़ा है जिन के कारण आप शिवी को यश्मे सभी कारियों में लावगी ही पराप्ति होगी प्रंतु आपको क कि कशी के वह शात धोखा करने की कोशिश बिल्कुल इना कीजीगा दोस्तों वेंहीं करेंगे जो भी शाय आपकी कंडली में शिव नाम का कशुभयो हो गया दोस्तों इनका शुप प्रभाव आप शुभी को देखने को मिलेगा कि दोस्तों आपके अच्छे शुभाव आपके अच्छे ही कारी के उजशी हमेश्वा भगवान भोले नान आप शुभी के उपर परशन होते ही और आप शुभी के कुडली में शुभी चमतकार देखने को मिलते ही कि जहांपर शुकरशनी और शुभ नाम का शुभी को निर्मान हो जाए दोस्तों सभी का जो एक शाथ सन्योजन होता है दोस्तों इन ही से राज योग का भी निर्मान होता है जी अदोस्टों, और आने वाली इस चार दिनों का शमे आप स्बीकी जुनकाल के लिए बहुत ज़्यदा भागेशाली शमे है, यश्मे खुद को शाबिद करने वाला शमे है, यश्मे खुद को एशा कोई दिखाने का शमे है, जो लोग आपके नकामयाबी दिखना चाते थ उनको अपना कामयावी का जहन्डा दिखाने का शमय है जिना दोसुन शमय बहुती बलवान है दोसदों बशाय को कुछ बातों का ध्यान रखना बहुती ज्यदा अच्छक है जैसे कि दोस्वन अगले चार दिनों तक दोस्वन कोई भी कार आप बेफुजल के कारे मिलकुल भ धंदी हो जाते हैं दोस्तों इस परकार के दो नमर के धंदे आपको भूल कर भी नहीं करना है किशी के कहने पर कोई कुंडली के इस्तती एश में बूरी हो जाएगी और दोस्तों उनका परवा उख्षिवे की जुनकाल में भी बुरा होगा इसलिए दोस्तों इन्हें चार दिनों के अंदर आपको इस बात का ध्यान लखना सबसे ज्यादा आवश्य होंगे कि दोस्तों बहुशा आरिशी कर भरुशा नहीं करना है चाहिए दोस्तों कोई भी कितना करेबी इंशान हो कोई भी हो यश में आपको धोगा मिलने के परवल चुमने वाली है आप जिजबी चेत्र में जाने वाले हो आपको इस भलताओं की प्राप्त होगी धन शंबंद की जो भी करिक्रिया हैं यश मे आगे बढ़ने वाले हैं और दोस्तों शत्रू भी परवल होंगे जब आपको शवलताय मिलती है तब तब शत्रू आपके परवल होती हैं तब तक आपको कुछ ना कुछ नुक्षान होता है इसलिए दोस्तों शबसी भला यही है कि आप किशी के भी बात में ना लगें अजनों के इंदर आपको कारी करने हैं दोस्यां अगर करेंगे तो दोस्यां आपकोय णुछान पुछान पुछान है वह भी शांत होंगे कि अगर फिवयो पूंदम विक्रणी में गजनी प्रणीरारी यहींस, आपके घर आने वाले हैं, तो दोसरों इश्य में आपको अपने घर में कौशा बातों का ध्यान रखना है। दोसों अपने घर में आपको अब शाफ शफाई का ध्यान रखना है, वे दोसों इश्योर आपको शंकित देने वाले हैं, आपके घर में आगमन करने वाले हैं, तो दोसों इश्योर में शाफ शफाई का आपको ध्यान रखना है, कोई भी जूठा आपको घर में नहीं फैलान आने हैं जेनुसों हम आक्ष्व को बता दें कि ये बाते हमेशा इश्वर को ही प्रशन आती है जो लोग एश्यकारियों को अपनाती है उनके जनकाल में इश्वर हमेशा प्रशन रहती हैं जेनुसों और देवियों को जो भी इस्त्री होती है दोस्तों उन्हें हमेशा ही मात मातालक्षमी का वाश कहा जाता है दोस्तों प्राचिन ग्यान से ही अबात प्रचलित है कि इस्त्रियों में मातालक्षमी का वाश होता है इसलिए इस्त्रियों आपको धनकी दिवी मातालक्षमी को प्रशन करना है तो दोस्तों कोई भी इस्त्रियों चाहिए वो आपकी माँ ह ऑपूत काल ने करना है रह Même आये हैं बpse बूरों को बसस्तों, आपको अपने मंहाद क्रोंकों मैं उपाई करना है जिया दोसों, कि दोसों, धनकी देवी माताललक्षमी और भगवान भुलिनात आपशिवी के जुनकाल में आये हैं, तो दोसों, युशे में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत यदा जरूरी होंगे, जिया दोसों, इश्कु प्रांदी दोसों, हम आपको कुछ महत बातों को भी बताएंगे, जिसे के कुछ चीजों का धान आपको अगले चार दिनों तक भूल कर भी नहीं करना है, जिया दोसों, हम आप शुक बदादें कि दोसों, अगले चार दिनों के अंदर आपको जाडु को किशी को भी दान में नहीं देना है, जिसे दोसों, आपक चार दिनों के अंदर किशी को भी नहीं करना है इसे दोस्तों घर में शुक्षानते नश्ट हो जाती है और भगवान हमीशा इसे घरों से रुष्टो रहते हैं चार दिनों के अंदर तो आपको भूल कर भी नहीं करना है इसको परांदी दोस्तों हम आप शुब को इदा दें कि किसी भी भूके को ताजा भोजन का दान करना बहुत यदा पूर्ने की प्राप्ति होती है जे दोस्तों इसलिए अगले चार दिनों के अंदर आप इर्शे करियाएं कर सकते हैं लेकिन दोस्तों भूल कर भी आप किसी को बास्वी भोजन का दान मत किजेगा दोस्तों इनसे घर में हमेशा असुबदा फिलती है और घर में जो भी देवी दिवता का वाश होता है दोस्तों वो हमेशा के लिए हर जाते हैं इसलिए दोस्तों इशा आप अगले चार दिनों में भूल कर भी मत किजेगा जे दोसों और बास्वी भोजन का दान आपको जीवन भर भी नहीं करना है लेकिन दोसों चार दिनों में हम आपको इश्री बताए है कि दोसों चार दिनों में जो घरों के स्थिती है वो बहुत ही परवल है जिए दोसों इशा करना दोसों आपको बहुत ही मुश्किलों का शामना करवाता है दोसों हमेशा घर में विवाद होंगी और कोट का चेहरी के मामले पड़ेंगे और धन की खर्चा बहुत ज़्यादा होंगी जिए दोस इसलिए आप इनका खास ध्यान रखें इश्क उपरांदे दोसों हम आप शिए को बता दे कि यश्मी कौन से कारे आपको करना है दोसों अगले चार दिनों में आप शिभी को अपने जुनकाल में बहुत शारी परविरतन लाने हैं जो कि हमने आपको बता है कौन से उपाय आपको एश्मे करना चाहिए जिन से आपको अपने जुनकाल में हमेशा शुक्षमिर्दी और हमेशा खुश्यों की प्राप्ति हो। आपको जाब करना है दोस्तों इस उपाई शे आर्थि घानी कम होती है और धन में बिरिद्धी होती है शाती घर में आये माता लक्षमी भी बहुत जदा प्रशन होती है तो दोस्तों इस उपाई को आप जरूर किजिगा शाती मोती शंक में रखने शेवी धन श्यदेव बढ बदा दें कि अगले चार दिन में आप शापको एक उपाई करना है जिनसे दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में भगवान शीव सबसे यदा प्रशन होंगे जी दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि हर शुबा उठकर आपको तूलसी को जलके शाथी दोस्तों उनके शाथे शाथी दोस्तों हमेशा उनके जुनकाल में खोशियां होते हैं और वगवान शीव भी उनसे प्रशन होते हैं जी हैं दोस्तों कि दोस्तों हम आप शिवी के अगले चार दिन के अंदर आपको कौन शा महतून भाई करना है जो कि आपके घर के लीए बहुत ज़्यदा आश्यक है और घर में आՈ महेमानों के लिए घर में आई देवत्दाओं के लिए भी शब्स महत्मुर है जो दो सों हमेशा आपको सुबा और शाम की समय घर में दूट दिखाने है दोस्तों इनसे घर में आए जोवी मातालक्षमी और भगवान शीव हैं वो प्रेशन न होंगे और दोस्तों आपके मन में आपके शरिट में घर में हमेशा ही शांति के अस्तापना होगी जो भी आपके अंदर रोग हैं जो भी शेक कश्टे हैं गिली कलेशें अकाश्मिक दुर्गटना आप शिवी की जुकाल में होने लगती है दोस्तों उन शबीशे आपको मुक्ति मिलेगी और भगवान शीव और माता लक्षमी जी के अश्रवाशे आप शिवी की घर में नकार्त मुक्ता हमेशा खत्म हो जाएंगी जो भी नकार्त मुक उरजाए हैं वास्तों दोश हैं उन शबीशे मुक्ति मिलेगी दोसों अगले चार दिनों के अगर अगले चार दिनों के अंदर इशाप करते हैं तो दोसों गरन नचत्रों की बिस्तिती बहुत ये अच्छी होने वाली है जी दोसों दोसों इदियाक उपने जिवनकाल में धन्शमती और मान्शमन पाना चाहते हैं तो दोस्तों हम आप शुव को अदा दें कि आपको हमेश अगले चार दिनों के शमे में माताल लक्ष्मी और भगवान शिब के मनशे पूजा करनी है quase दोस्तों हम आप शुको बदा दें कि भगवान शिवी को बिलपत और दूद अवशी अर्पित किजिएगा उनका विश्य किजिएगा और शाथ एकली चार दिनों में माता लक्षमी के भी आपको पूजा करने हैं उन्हें लाल पुष्प अर्पित करना है दोस्तों ध्यान र करते हैं दोस्तों धार्मी का तलों में कुछ न कुछ दान करते हैं तो दोस्तों एशा करना आप शिवी के लिए जुनकाल में बहुत यदा कारगर शावित होंगे और बगवान भोली नाद और माता लक्षमी हमेशा आपके जुनकाल में प्रशन रहेंगे जिए दोस्तों इसको प्रांदी दोस्तों हम आप शुव को उदा दें कि अगले चार दिनों के इंदर आपको अपने जुनकाल में एक बहुती बड़ी और महत्पुन उपाय करना है। दोस्तों अपने जुनकाल में आप कोई भी एशिय गलत करिया हैं ना करें। जैसे कि दोस्तों होते हैं मांसमदीरा, मांशारी भोजन को आपको बिल्कुल भी शेवन नहीं करना है। दोस्तों इस बात को आप ध्यान में रखीएगा। इश्कुप्रादी दोस्तों आप शुरात्विक भोजन कर सकते हैं ये आपके लिए बहुती महत्पुन शाविद होंगे। इश्क अगर आप करेंगे तो आपके घर में मातालक्ष्मी और भगवान भुल्नात प्रश्ण होंगे। और आपके घर में वाश करेंगी आपके माश्यक शांती श्मी बढ़ने वाली है। जे दोसों, शादिशा दोसों हम आप शुकुब दादी की अगले चार दिनों तक शुभा और शाम आपको अपने घर में कपूर जलाना चाहिए। जे हां दोसों, घर में किशी भी परकार की जो अकास में घटना है, दुर घटना है, दोसों वेश भी टल जाएंगी, रात्री को शोने से पहले आपको कपूर जला कर ही शोना है। लिप्टा कर रखना है, जे दोसों वेशा मना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखने से, घर में लडाई होती है इसके लावाय भी, घर में जो भी देविदेवता आते हैं, वो भी रुश हो जाते हैं, तो दोसों ध्यान रखेगा, ध्यान से भी आप इसकार को करना है कि घर में जब भी आप रोटी पगाते हैं, तो उस तवे को हमेशा ही आप सिधा करके रखें, कभी भी दोसों गेश पर खाली नहीं छोड़ें, जी हैं दोसों, कुछ लोगों की आदत होती है कि वे रोटी शेकने के बाद उन्हें खाली तवाही गेश पर छोड़ देते हैं, यूँ ही छोड़ देते हैं, कि अगले चार दिनों में आप इस बात का खास दियान रखें, साथी साथ दोस्तों हम आप शुप को बदा दे कि अगले चार दिनों में आप अपने घर की शिफाई जब भी करते हैं, तो दोस्तों उनमें शे थोड़ अशा गोब मुत्र जरू आप बताते हैं, कि भगवान भूले नात को आपको प्रेशन करना है, भगवान भूले दोस्तों एतने भोले हैं कि मातरिक बिल्पतर्शे ही वह बहुत ही प्रेशन हो जाते हैं, मनिता है कि जो भी शिवलिंग पर नेमित रूपशे बिल्पतर चढ़ाता है उसकी हर तरह की मनोकामनाएं भगवान बोरेनात पूरी कर देते हैं इसके अलाव भगवान शिव को शमी के भी पत्ते बहुत यह प्रशन होते हैं इसलिए शावन के हर दिन शुविलिंग पर शमी के भी पत्ते चढ़ाना चाहिए जे दोसों भगवान शिव का दोसों दूदोर गंगा जल से विशेक करने से शबी व्यक्ति को शिव फलों की प्राब्दी होती है शिव जीव को काफी ये प्रशन होते हैं इसलिए दोसों भगवान शिव को प्रशन करने के लिए भगवान शिव की गिरपा पाने के लिए दोसों इन बातों का आप बिल्कुल ही खास जान रखेगा जिय मेटर गुलाबी या फिर शफेद कफड़ा चमेली का तेल दही शफेद मिठाई एक जोड़ा जनेव शात माताजी को अरपित करना है इसकी बाद दोस्तों कपूर और देशी घीशे आर्थी करें और श्री शुत का पाठ करें जो तो दोस्तों हम आपके बता दें कि जो भी प इन कारें को किजिएगा आप शिवी की जिनकाल में जो भी शमयशा है जो भी शंकट है उन शबीशी स्वयंग माताल लक्षमी और भगवान भुरिनात शुटकाराज अवशी दिलाएंगे तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक कि लिए आप शिवी का धन् आप शिवी का दिन शुब हो मंगल मैं हो